इसपेशली निमसेट 25 स्टुएंट के लिए पाप रैंक अच्छिव करें कॉलिटी एजुकेशन, कॉलिटी टेस्टिंग, बेस्ट रिजल्ट तो इसी विजन के साथ डेफिनेटली यस अलो आज का जो ये मेरा स्पेशल सेशन है बहुत इंपोर्टेंट है, इसपेशली निमसेट 25 स्टुएंट के लिए क्या विजन होना चाहिए, क्या अभी भी टाइम है एक सबसे ज़्यादा अभी मेरे पास कोश्चन आता है इतने कम समय में कैसे पॉसिबल होगा, इतना बड़ा सिलेबस कैसे कवर होगा हम लोग पिछले कुछ महिनों से सेल्फ स्टड़ी कर रहे थे पर उतना कॉंफिडेंस नहीं आ रहा या मैं ड्रॉप लिया है, मैंने सोचा था मैं कर लूँगा पर अभी भी वो कॉंफिडेंस नहीं आ रहा है या कुछ बच्चों ने एड्विशन भी ले लिये थे कंप्रोमाइस कॉलेज करके पर अभी ऐसा लग रहा है कि नहीं ने इन कॉलेज से करने की जगे एक और ट्राय किया जाए तो क्या पॉसिबिल है कि 8 मंत में हम ना केवल सिलेबस को अच्छे से कवर करें बलकि एक टाप रैंक अच्छीव करें डेफिनेटली यस अगर आप इंपेटर्स के साथ थे तो इसका मतलब है ना केवल आप मैस चीखेंगे, अलारी शीखेंगे, कंप्यार शीखेंगे बलकि आप बहुत सारी और भी चीजे सीखेंगे यसी विजन के साथ मैं 15 अप अक्तूबर से विजन निमसेट 25 बाच को स्टार्ट कर रहा हूँ और इसमें मैं डीटेल में सिलेबस कवर कर वाँगा कैसे पॉसिबिल होगा एक्चुल में दो एंड पे हम लोग सिलेबस को कवर करें टाइम कम है और मैं सिलेबस को कंप्रोमाईज नहीं कर सकता कि आपको स्पीट में पढ़ा दू और कंप्लीट कर दू तो आप कैसे पॉसिबिल होगा तो हम दो एंड पे पढ़ेंगे एक एंड पे अगर हम अलजेब्रा पढ़ेंगे तो अधर एंड पे हम टिग्नामेट्टी पढ़ेंगे और पारलली वंस इन आ वीक एलार और कंप्यूटन इसको भी पढ़ेंगे क्योंकि आप सेक्शन टेस्ट हो रहा है और सेक्शन टेस्ट में हमें हर एक सेक्शन पे अभी से काम करना पढ़ेगा और जो हमारे पास एट मन्थ है उसमें मैं ट्राय करूंगा फाइव टू शिक्स मन्त में आपका सिलेबस कंप्रीट हो जाए और कम से कम तू मन्त आपको एक्स्क्रूसिव एक्स्टा प्राक्टिस के लिए मिले बट इस जरजन मीन कि आपको छे महीने बाद ही टेस्टिंग करने टेस्टिंग आपको फस्ट वीक से ही मिलना चालू होगी और वो भी फुल लेंड टेस्ट होंगे मतलब आपको एक तरह से मॉक पेपर ही मिलेगा बस होगा ये कि उसमें वो सिलेबस होगा मैस का जो कवर हुआ एलार पूरा होगा कंप्यूटर भी होगा और इंग्लिज भी होगा और इन सारे पेपर के लाइव एनालिसिस होंगे यानि अगर आप सीरियसली चाहते हैं कि NIT में अच्छी रैंक लाएं निमसेट में अच्छी रैंक लाएं और आपका अभी पार रहा है तो इससे बैस समय और इससे बैस बैस नहीं हो सकता क्योंकि आगे जो बैस होगा वो होगा फास्टेक कोर्स या क्रेश कोर्स उसमें स्पीट लगेगी क्योंकि टाइम कम होता जाएगा तो एक तरह से टीटेल बैस में मैं मान के चलना हूँ कि ये बैस के बाद बहुत मुश्किल हो जाएगा और आपके लिए भी मुश्किल होता जाएगा तो अब अभी भी कोई देर नहीं हुई है अभी भी आपके पास मौका है इसपेशली मैं देख रहा हूँ जो बच्चे आधार से जुड़े थे वो रेगुलर बैस को continue भी कर रहा है क्योंकि इसमें आपको पर दे Monday to Saturday two classes होगी यानि six days में 12 classes जैसा नहीं कि one day में one class होगी सुन लीजेगा अच्छे से यानि आप Monday to Saturday में 12 classes करेंगी complete study material होगा और वो भी basic level से लेके geo level से लेके जो ही advanced level तक का material होगा अब question आता है इससा doubt कैसे होगे सबसे अच्छी बात यह इपीटर्स के साथ कि मैं printed solution तो देता हूँ और उससे भी ज़्यादा important में जो आपको material देता हूँ उसका discussion class में होता है तो doubt बहुत कम हो जाते हैं नई के बराबर हो जाते in fact आप 10 doubt पूछते हो में 100 वैसे ही बता दिनकों यह एक चीज होती है concept बिल्ड करोगे क्योंकि अब आपको time management बहुत important इस सतर मिट में math करना है इस मिट में LR करना है इस मिट में computer English करना है तो यह कैसे possible होगा तो अगर आपका management अभी से अच्छा होगा तगड़ा होगा तो possible होगा तो vision 25 को यही vision के साथ start कर रहा हूँ कि अभी मौका है अगर आप अभी तक self study कर रहे थे या अभी तक आप ने माल लो drop लिया तो आपने सोचा तो self study करके कर लूँगा पर अगर आपकी performance नहीं आ रही तो मैं बच्चों आपको बोलूँगा याद रखेएगा सबसे important और सबसे कीमती अगर कोई चीज है तो वो है साल कई बच्चे पूरा साल इसी बात में निकाल देते हैं और फिर last moment पर आके सोचने आप कर लें जब तक बहुत देर हो जाती है अभी भी मौका है इस विजन बैच के साथ जुड़िए impetus के साथ जुड़िए quality education के साथ जुड़िए best result institute के साथ जुड़िए और आप देखेगा कि आपका result बहुत अच्छा आएगा तो अपनी पढ़ाई चालू रखेगा और इस बैच के साथ आप बहुत कुछ सेखेगे Thank you कालू जुड़िए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो